सो well, और जब से भाई मैंने कल आप लोगों के लिए वीडियो बनाया था आपके बोनस मार्किंग के लिए कि यहाँ पे MP Board कुछ सब्जेक्टों में आपको बोनस मार्क दे रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों को कमेंट आ रहे थे कि भाई बोनस मार्क तक तो ठीक था, लेकिन एक्चुअली में हमारे कुछ सब्जेक्ट के पेपर उतने अच्छे तरीके से नहीं गए हैं जिसमें हमें कहीं ना कहीं ग्रेस मार्क की भी नीड पड़ सकती है। कई लोगों को लग रहा है कि उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में हम पास भी नहीं हो पाएंगे, बहुत सारे रीजंस। तो मैं आपको क्लियरली बता दूं कि अभी तक आपके जो है फिफ्टी परसेंट कॉपी हैं ऑलरेडी चेक हो चुकी हैं, और अब तक जो फिफ्टी परसेंट आपकी कॉपी चेक हुई है उसका पूरा रिस्पॉन्स आज की वीडियो में बताता हूं मैं। ग्रेस मार्क अभी तक कैसे कैसे दिए जा रहे हैं, बोनस मार्क को कैसे ऐड किया जा रहा है और कौन सी वो पद्धति जो एक्स्ट्रा इस बार MP Board आप लोगों के लिए लगा रहा है, पूरा इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं। तो आप लोगों का जो एक दो मार्क का डर है ना फेल होने का, ये पूरा आप लोगों का निकल जाएगा। इस वीडियो का अंत तक जरूर देखना एंड अगर चैनल पर रहे हो तो भाई हमेशा की तरह रीति रिवाज के अनुसार सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ऐसी MP Board से जुड़ी हर खबर पाने के लिए। साथ में टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में है, जाके आपको ज्वाइन कर लेना है। अभी भाई देखो थोड़ी ना थोड़ी मेरी तबीयत ना पहले से बहुत अच्छी रिकवर हो रही है और आप लोगों का बहुत दिल से शुक्रिया, आप लोगों ने सपोर्ट किया और अपना प्यार दिखाया, उसके लिए दिल से धन्यवाद, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि जो अभी फिफ्टी परसेंट आपकी कॉपी चेक हो चुकी है, इसमें अभी तक रिस्पॉन्स कैसा आया है, क्योंकि कल ही एक न्यूज आई थी जिसमें पूरा क्लियरली बता दिया गया है कि आपकी फिफ्टी परसेंट जो कॉपी है ऑलरेडी MP Board चेक कर चुका है। बाकी जो फिफ्टी परसेंट कॉपियां हैं उनमें भी चेक किया जा रही है, लेकिन कुछ नई पद्धति ग्रेस मार्किंग वाली भी दी जा रही है, राइट। मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि MP Board आपको एक दो सब्जेक्ट में ग्रेस मार्क देता है। वैसे अगर इनका देखा जाए तो दो हज़ार नौ में जो इनका एक नियम बना था उसके अनुसार ये बीस मार्क आपके टोटल सब्जेक्टों में दे सकते हैं, जिसमें पांच मार्क एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में दे सकते हैं, आ, दे सकते हैं। देंगे नहीं देंगे ये बहुत चीज़ों पे डिपेंड करता है। लाइक आप लोगों का प्रीवियस रिकॉर्ड कैसा था, परसेंटेज कैसे थे, आप लोगों ने स्कूल में कैसे कैसे अपनी जो एग्जाम्स है उन लोगों को दिए थे, ये बहुत सारी चीज़ों पे ये डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन अगर दो चार मार्क के लिए आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट में अटक रहे हो तो आपको पास कर दिया जाएगा। मैं ट्वेल्थ वालों की बात कर रहा हूँ, टेंथ वालों के लिए तो भाई साहब एक सब्जेक्ट अगर आप लोगों का ऑलरेडी कम मार्क्स वाला है तो वो तो ऑलरेडी आप लोगों का बाहर ही है, वो आपका नहीं आएगा, ठीक है। तो उसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी अभी तक जो मैं बता रहा हूँ उसमें आपके कुछ सब्जेक्टों में स्टेप मार्किंग भी दी जा रही है, लेकिन मैं अच्छे से जानता हूँ कि MP Board कभी भी इस चीज़ को खुल के लिए आपके सामने बताएगा नहीं, खुल के आपको बताएगा नहीं कि भाई साहब हम क्या ग्रेस मार्किंग दे रहे हैं, कहाँ दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं। वो ये थोड़ी चीज़ें जो हैं वो आपका प्राइवेसी में रखता है, राइट। लेकिन तुम्हें पता है भाई कि जब हर चीज़ मैं आपको बताता हूँ तो ये चीज़ भी मैं आपको बता दूंगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ और, और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी इसके बाद में आपका जैसे ही रिजल्ट आने वाला है, अप्रैल महीने में आपका रिजल्ट आएगा, आपको रिजल्ट चेक करने के लिए बहुत दिक्कत जाएगी। ऐसे में पर्सनली मैं रिकमेंड करूंगा, मेरा वन ऑफ द बेस्ट खुद का ऐप है जो कि है भाई साहब आपका FastResult एमपी रिजल्ट, ठीक है। ये इसकी लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। साथ में प्ले स्टोर में अगर आप MP board result twenty twenty four भी लिखोगे तो ये देखने को मिल जाएगा। कुछ इस टाइप का लोगो आपको जो दिख रहा है इस टाइप का लोगो में आपको ये ऐप डाउनलोड कर लेना है और जिसमें जाके आप जैसे ही ओपन करोगे आपको टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों क्लास के रिजल्ट की लिंक मिल जाएगी। आप ऑफिशियली तरीके से रिजल्ट भी चेक कर सकते हैं। और देखा यार, एक प्रोसेस जो होती है उसमें आपका जो एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक कर रहा है वो तो अपने तरफ से मार्क दे देता है, लेकिन उसके बाद जो फाइनल आपकी होती है, जब आपकी फाइनल रिजल्ट बनाया जाता है उस टाइम पे भी एक बार आपका रीचेक किया जाता है, ठीक है। इस बार तो मैंने आपको न्यूज बना के बता दी थी पहले से कि अगर किसी को जीरो मार्क भी मिलते हैं या फिर किसी को हंड्रेड परसेंट मार्क भी मिलते हैं तो उनकी कॉपी डबल से चेक की जाएगी। ये मैंने बता दिया हूँ क्योंकि टॉपरों का जब वेरिफिकेशन होता है अपने लेवल में, देखो बिहार बोर्ड वगैरह में टॉपरों का जो वेरिफिकेशन होता है वो अलग लेवल से होता है, लेकिन अपने यहाँ पे अलग लेवल से होता है। तो उस कंडीशंस में क्या होता है कि उस टाइम पे भी अगर आपके कहीं से मार्क्स बढ़ा दिए जा सकते हैं तो पूरी कोशिश की जाती है। तो मुझे लगता है कि एक दो सब्जेक्ट में अगर तुम्हें लग रहा है कि तुम अटक जाओगे या फिर आपको दिक्कतें जाएंगी तो इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी और जो प्रोसेस आती रहेंगी सामने मैं आपको अपने तरफ से बताता रहूँगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है भाई। जितना टेंशन लोगे उतना आप लोगों के लिए ये चीज़ें अच्छी नहीं है। तो थोड़ा चिल मारो, रिजल्ट आने की बारी आएगी तो मैं आपको खुद भाई टेंशन देना शुरू कर दूंगा, मैं वीडियो में बता रहा हूँ। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं ज़्यादा ज़्यादा तुमको बता दूं कि भाई अगर आपको अभी ट्वेल्थ के बाद में कोई अच्छी बेस्ट यूनिवर्सिटी जैसे कि एलपीयू हो गई, अमृता हो गई, यूपीएस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना है तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप हमारे तरफ है से है, तो जाके जरूर आप लोग एक बार अप्लाई करें। बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। कौन से टॉपिक में आपको वीडियो चाहिए कमेंट कर देना। तब तक के लिए बाय बाय।